उसको भोजन दे देजिए, रोग है और शदी की बिवस्था करा देजिए, पर उसको रश्रोई में ले जानो ठीक नहीं है। हम देखते हैं लो जिसे शेलिया, चूम रहे हो, चाट रहे हो, गले लगा रहे हो, सब में भगवान है, हम इसमें सलसे नहीं करते हैं। राधे राधे प्रेदर्सकों, प्रेदर्सकों आज हम पुझ महाराश्री की एक नई वीडियो ले करके आए हैं, जिसमें पुझ महाराश्री कोत्य पालने वालों को कुछ दिशा निर्देश दे रहे हैं। पूज्य महाराश्री की अन्य वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। उसको भोजन दे देजी। रोग है औशधी की विवस्था करा देजी। पर उसको रशोई में ले जानो ठीक नहीं है। गाय की शेवा करते हैं, गाय को इशपर्ष करते हैं, गाय जहां अलगुशंका कर देती हैं, वो तीर्थे के समान पवित्रिष्थान जाता है। जो गाय में तत्व होई कुत्ते में हैं, भगवान भी कहे। विद्याविने शंपने, ब्राम्वने, गविहस्तनी, स्वनी चविश्वपाके चापंडिता सम दर्शिना। कुत्ते में और गाय में बरावर द्रश्टी जो रखता हुई ज्यानी हैं। क्या रखनी की बाद कही। द्रश्टी। लेकिन कुत्ते के मूत्र को आज तक कोई आचमन करते मिलाओ तो बता न। गाय के मूत्र को बड़े-बड़े परम हंश पीते हैं। पंचगव्य के रूप में औशधी के रूप में वो परमपवित्र है। गाय का गोबर लीप दिया जाय तो लक्षमी का निवास इस्थान माना जाता है। जहां कहीं कोई परमपवित्र, आयोजन, भागवतिक होते हैं, गोव के गोबर शिली और गाय के गोबर में गड़ेश जी की भी पुजा कराई जाती है। विराज मान करूं। तो हमारी दृष्टी सब में भगवत भाव की हो, इसमें कोई विरोध नहीं। पर आप जैसे कुत्ते का पालन पुश्ण कर रहे हैं, एकदम छूट है, घर में कहीं भी डोल रहा है, उसका शुभाव हैं। शुभना, चाटना क्योंकि उपशू रूप में हैं। और उसको ये घ्यानने की पवित्र स्थान है कि अपवित्र, कई भी लगुशंका कर दे, अपवित्र हो गया इस्थान। आपकी आशक्ति बन गए, आपको पता नहीं चल रहा कि आप अपने को अगले जन्म में कुट्टा बनाने की तैयरी कर रहे हैं। लिखा है, इसी की व्याख्या में लिखा हुआ है। अंतकालीन के चिंतन की ब्रती वही आती है, जो तुम पूर्व में चिंतन करते रहे हो, जिससे ज्यादा सकती कर ली। जैसे म्रग से कर ली तो म्रग में जाना पड़ा ना। तो क्या ये भगवत बजन नहीं करें। क्या। अरे गंड की नदी के किनारे रोज त्रिकाल श्णान करते थे। भगवान की भक्ती में बिन न पड़े इसले पती, पुत्र, परिवार सब, जितने नाते, सब को घ्यान के द्वारा नश्ट कर दिया था। पर राग कर वेठे म्रिगशे और वही दुलार, वही कादे पर ब यम यम वापिश्मरन भावं त्रजत्यंते कलेवन अच्छा भोजन देगो, अच्छी बिवस्था करो, जीव की जो जहां जैसे, सब भगवत आशक्ति ने, शास्त प्रमान के अनुशार उश्य बिवार करो, अनाशक्त होकर ग्रेश्थी में या विरक्ति में कहीं भी हो, अपने कर्तव का पालन करोगे भगवत प्राक्ति बजाएगे।